Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर सब्जी में मिर्च ज़्यादा पड़ जाती है और वो सब्जी बहुत तीखी हो जाती है तो उसके तीखेपन को कैसे हम कम कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग ज़्यादा तीखा खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं करते, लेकिन गलती से कभी-कभार तीखी बन जाती है सब्जी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और कुछ ऐसे टिप्स जान लेते हैं जो आपकी सब्जी के तीखेपन को कम कर सकता है। लेकिन इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। पहला टिप्स है घी या बटर। ग्रेवी वाली सब्जी में अगर आप तुरंत घी या बटर मिला देते हैं तो सब्जी का तीखापन बहुत हद तक कम हो जाएगा। टिप्स नंबर टू है दही या मलाई या फ्रेश क्रीम। सब्जी का तीखापन कम करने के लिए आप मलाई, दही या फ्रेश क्रीम भी आप उसमें डाल सकते हैं। इससे भी सब्जी का तीखापन काफ़ी हद तक बहुत कम हो जाता है और इससे सब्जी का स्वाद भी ख़राब नहीं होता, बल्कि और भी ज़्यादा स्वादिष्ट हो जाता है। तीसरा टिप्स है टमाटर। सब्जी का तीखापन कम करने के लिए आप टमाटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें टमाटर की प्यूरी डालकर आप सब्जी के तीखेपन को कम कर सकते हैं। सबसे पहले आप टमाटर की प्यूरी को अलग बर्तन में या फ्राई पैन में लेकर पहले उसको तेल में डालकर हल्का सा पका लीजिए। उसके बाद आप सब्जी में इस्तेमाल करिए, क्योंकि कच्चा जो प्यूरी होगी उसका आप इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। हल्का सा पकाने के बाद ही आप सब्जी में डाल देंगे तो सब्जी का तीखापन कम हो जाएगा। चौथा टिप्स है बॉयल किया हुआ आलू। उबले हुए आलू को मैश कर कर सब्जी में मिक्स कर दें। इससे मिर्च कम हो जाता है और स्वाद भी बढ़ जाता है। इससे ग्रेवी की थिकनेस अच्छी हो जाएगी और खाने में ये और भी ज़्यादा स्वादिष्ट लगेगा। पांचवा टिप्स है नारियल का तेल। अगर सब्जी तीखी हो गई है, सूखी सब्जी है, तो उसमें आप नारियल का तेल मिला दीजिए तो सूखी सब्जी का जो टेस्ट है वो भी बढ़ जाएगा और जो तीखापन है वो भी रिमूव हो जाएगा। टिप्स नंबर सिक्स है चीनी। अगर पनीर की सब्जी, कोफ्ता आदि अगर बहुत ज़्यादा तीखा हो जाता है या फिर करी जो हमने बन, बनाते हैं हम लोग वो तीखा हो जाता है तो आप उसमें थोड़ा सा शक्कर मिला दीजिए, तो इससे तीखापन ख़त्म हो जाएगा और वो और भी ज़्यादा स्वादिष्ट लगने लगेगा। टिप्स नंबर सेवन, अगर ग्रेवी वाली सब्ज़ी बहुत ज़्यादा तीखी हो जाती है तो इसमें थोड़ा सा दूध मिला दीजिए या घिसा हुआ मावा मिला दीजिए, काजू का पेस्ट मिला सकते हैं या ताज़ी क्रीम मिला दीजिए। तो ये सब डालने से भी स्वाद आपका बैलेंस हो जाता है और आप उसको चख कर देखेंगे तो उसका तीखापन काफ़ी हद तक कम हो चुका होगा। अगर सूखी सब्जी बहुत ही ज़्यादा तीखी हो जाती है तो आप थोड़ा सा बेसन भून कर उसमें डाल दीजिए, तो इससे भी आपका तीखापन जो है सब्जी का वो गायब हो जाएगा और सब्जी स्वादिष्ट लगेगी। लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि अगर आपको सब्ज़ी तीखी लग रही है तो सबसे पहले टेस्ट करके ये देखिए कि उसमें नमक तो कम नहीं है, नमक, क्योंकि नमक थोड़ा सा डाल देने से जो तीखापन है वो ऑटोमेटिक ही बैलेंस हो जाता है, तो आप नमक से भी तीखापन कम कर सकते हैं। ऐसे ही नए नए इंपॉर्टेंट टिप्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको यह वीडियो कैसा लगा। Thank you.